जद्यो विधाया गुपाल मंजल का बेटा गिरफतार गुपाल मंजल के बतनी ने कहा पुलिस के गुंडागर्दी ठीक नहीं मेरे निर्दोष बेटे को पकड़ कर ले गई पुलिस ये विपक्षियों की हिचाल जद्यों विधाय गोपाल मंजल के बेटे को SIT की टीम ने धरदा बोचा गौर तलब ओके गोपाल पुर्विधान सवा सीट के जद्यों विधाय गोपाल मंजल के बेटे आशीश मंडल समी चार लोगों पर जमीनी विवाब को लेकर गोली कांट में वारंट जारी किया गया था उसी बाबाय ताज SIT की टीम ने तिलका माझी शीतला इस्थान के पास से गोपाल पुर्विधाय गोपाल मंडल के बेटे आशीश मंडल को धरदा बोचा कुछ दिन पहले गोपाल मंडल के बेटे आशीश मंडल में अपने बिग डैटी रेस्टोरेंट में धूमधाम से क्रिस्मस का सेलिबरेशन किया था बड़ बोले नेता गुपाल मंजल के बेचे ने कहा था मेरे पताजी किसी से नहीं डरते और मैं भी किसी से नहीं डरता उनका ये वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायल हो रहा था वरिया पुलिस अदिक शाग बाबुराम ने एक दिन पहले ही मीडिया से मुखातिब होकर कहा था कि जमीनी विवात के तहट गोली कांज में अभियुक्त गोपाल मंडल कमेटा आशीश मंडल को जल्द गिरफ्त में लिया जाएगा और 24 गंटे के अंदर पुलिस ने उसे गिरफ्त में ले लिया गोपाल मंडल की पतनी सविता देवी ने कहा मैं नगर निगम के चुनाव के तहट मेयर पत की प्रबल दावेदार हूँ मेरा मेयर बनना सुनिश्चित है लोगों को इससे परिशानी हो रही है और मेरे राजनीत तक सही नहीं है तियका माजे के शीतला स्थान रोट के समीव विधाय गोपाल मंडल की पतनी के प्रचार प्रसार का कार्यालाय था उसका पुत्र आशीश प्रचार की तैयारी में लगा था तबी पुलिस आई और उसे रंगे हाथों पकड़ा वही मकान मालिक राजेश कु कि नहीं उन्हें बिनानों किसी नहीं ले जाना चाहिए था हमको भी को सुचना मेरे घर में आके पुलीस हम घर में नहीं थे और आके घर में घुज गया बिना कहें बिना पूछें बिना वारेंट बिना कोई सुचना अब बताइए कैसा ये प्रसासन का कजिए नाम राइस्मार पंड़ें बां पंड़ेंगे काहा है बिनाकजिक घर शाना है नहीं है नहीं है हाह नहीं है तब में एक बदूमी किана नहीं है